तो आप लोग देख सकते हैं कि यह मेरे हाथ में एक क्या है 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 खुल जाया सिम्सिम अबरा का डाबरा तो यह मेरे हाथ में एक Convax Lens तो आप देख सकते हैं कि जो Concave Lens है इसका जो Middle वाला हिस्सा है वह बहुत ही मोटा है और उपर का और निचे वाला जो हिस्सा है यह बहुत ही पतला होता है पतला में जो से P80LA पतला होता है पतला होता है ठीके तो अभी यह candle हो गया दिस इस दो अब्जेक्ट और यहां पर यह स्क्रीन हो गया एक नोट कॉपी और यह हो गया मेरा लेंस हो गया अब इससे हम देखेंगे कि कौन साइमेश फरमेशन होता है ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं तो अभी आप देखिए यह जो candle है और बीच में यह रहा लेंस हो गया और पीच्छु आप देख सकते हैं इसका उल्टा इमेश बनना है पीच्सु आप देखिए यहां पर कौपी को पर देखिए इसका उल्टा इमेश बनना है इसका मतबल ई हुआ कि जो convex lens होते है वो में कौन साइमेज फर्मेशन होता है वो में real and inverted image फर्मेशन होता है ठीके सबको समझ माया तो ठीके तो अब एक concave lens को लेके देखते हैं ठीके तो इंतिजार कीजिए concave lens के लिए अभी यह मेरा हाथ में है एक Concave Lens और जो Concave Lens होता है इसका जो Middle वाला हिस्सा होता है ये अंदर के तरब मूडा हुआ होता है मतलब Middle वाला हिस्सा पतला और उपर का और निचे का हिस्सा मोटा होता है ठीक है तो पकडिए आप Concave Lens को पकडिए ठीक है और अभी हम देखेंगे यह रहा मेरा कनकेब लेंज हो गया और यह कैंडल है अबजेक्ट लेंज रहा गया बीच में और कॉपी के उपर आप फोकस कीजिए कॉपी में कोई भी इमेज नहीं बना मतलब जो नोड कॉपी है उसको हमने ले लिया था स्क्रीन की तरह स्क्रीन पर देखिए कोई भी के उपर नहीं बनेगा ठीक है तो अभी मेरे हाथ में है यह जो मिरर यह मिरर है और दिस मिरर इज नो नज यह कौन सा मिरर है कॉनकेब मिरर है क्योंकि यह कॉनकेब इसलिए है क्योंकि इसका जो मिडल वाला हिस्सा है वो अंदर की तरफ मुड़ा है ठीक है यह अंदर की त इमेज बनता है बरियोल और इन्वर्टेड होता है ठीक है तो अभी देखिए मैंने अभी इसको अपने हाथ से पकड़ा और अभी मैंने इसको कैंडल की तरफ घुमाया और इसका इमेज देखिए बनता है केसे बन गया जो स्क्रीन के उपर बनता है कितना बड़ा है कितना बड़ा बड़ा है तो यह अरियोल इमेज बन गया रियोल लैंड इन्वर्टेड ठीक है अभी मैंने देखिए मैंने कौन केप को यहां पर रख दिया और यहाथ में पकड़ लिया कॉन्वेक्स मिरर इसको थोड़ा साब कर द सो यह कॉन्फेक्स मिरर है ठीक है कॉन्फेक्स मिरर का जो मीडिल वाला हिस्सा होता है वो बाहर की तरफ थोड़ा सा बाहर की तरफ फुला हुआ रहता है ठीक है यह बाहर की तरफ इसलिए फुला हुआ रहता है क्योंकि उसको गुसा बहुत जल दिया जाता है तो इसलिए बनना ठीक है जो कॉपी के उपर मैंने जो स्क्रीन लिया है आपे कोई भी इमेज नहीं बन रहा है इसका मतलब यह हुआ कि जो कॉन्भेक्स मीरर होता है उसे रियल इमेज नहीं बनता सिर्फ कॉनकेब मीरर पे ही बनता है तो यह याद रखेगा रियल इमेज बनेगा सिर्फ किस पे सिर्फ बनेगा कॉनकेब मीरर में और कॉन्भेक्स लेंज में तो कॉनकेब कॉन्भेक्स लेंज को थोड़ा पकड़िए तो अभी यहाँ पर कॉनकेब लेंज है सॉरी कॉन्भेक्स लेंज है कॉन्भेक्स लेंज में रियल इमेज बन रहा है ठीक है और लेंज में और कॉनकेब मिरर में ठीक है अब एक साथ देखिए जो नीचे वाला है में जे वो है लेंज का कॉन्भेक्स लेंज का और जो उपर वाला है में जे वो कॉनकेब मिरर का है ठीक है जय जबान जय किसान और हमारा चंद्रमने महान बाबाई झाल झाल